Hello guys, welcome back to the channel Meenu 21। I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे गाइस। और आज सुबह का मैं आज आपको व्लॉग शो मतलब बता रही हूँ। मैं सुबह से 12 बजे तक का मेरा क्या रूटीन रहता है। सारे बच्चे मेरे स्कूल चले गए हैं और मेरे हस्बैंड ऑफिस चले गए हैं। तो सबसे पहले ना मैं कोई भी क्लीनिंग या कोई भी काम करने से पहले सबसे पहले मैं सोचती हूँ कि किचन में जो कुछ प्रिपरेशन है, मतलब दोपहर के खाने की मील प्रिपरेशन का, उसको मैं कर देती हूँ। तो थोड़ा दूध बचा हुआ था उसको उबलने के लिए रख दिया, थोड़ा स्लैब एक सा कर दिया जो सामान इधर उधर फैला हुआ था। और अभी ना मैं दाल फुला दूंगी, क्योंकि दाल को भिगो के रख दीजिए ना तो बहुत जल्दी बन जाता है। तो मैं दाल चावल को ना भिगो के रख देती हूँ और फिर मैं अपनी क्लीनिंग के लिए चलती हूँ। और एक ये जो डोलू है ना, इसमें फ्रेश वाटर मैं स्टोर करके रख लेती हूँ, जैसे भिगोने उगोने के लिए सही रहता है, क्योंकि हमारा यूनिवर्सिटी क्वार्टर है ना, और यहाँ पे पानी हमारा ना टाइम से आता है, जैसे सुबह दोपहर शाम ही आता है। तो खाना बनाने के लिए मैं फ्रेश वाटर का ही यूज़ करती हूँ और तो उसी को मैं स्टोर करके रख लेती हूँ। और अब मैं आ गई क्लीनिंग के लिए। तो क्लीनिंग के लिए गाइज़ मैं क्या करती हूँ ना, सबसे पहले रूम वाइज मैंने अलॉट कर दिया है कि एक कमरे की क्लीनिंग मैं एक दिन करती हूँ जो डीप क्लीनिंग है, बाकी मॉपिंग और झाड़ू लगाना और डस्टिंग वगैरह तो मैं रोज़ ही करती हूँ, लेकिन जो डेकोरेटिव आइटम्स हैं या उस कमरे में जो भी चीज़ें डीप क्लीन करनी है वो मैं डेज़ वाइज अलॉट करती हूँ। तो इससे ना बहुत ज़्यादा बर्डन भी बन, नहीं बनता है और हमारे बहुत सारे साफ़ सफाई भी एक मतलब होती रहती है। ऐसा नहीं है कि एक कमरा आप एकदम इग्नोर्ड हो जाता है या फिर डस्ट जमा हो जाती है। रेगुलर बेसिस पे मैं करती रहती हूँ तो गंदगी भी नहीं होती है और हमारा काम भी बटने की वजह से ना बहुत ज़्यादा बर्डन भी नहीं लगता और कुछ कुछ एक्स्ट्रा काम भी मेरा हो जाता है। तो आज मैं इस रूम की कर रही थी। वैसे तो ये जैसे टेबल वगैरह है मैं रोज़ ही क्लीन करती हूँ, लेकिन आज मैं ना कोलीन से कर रही थी क्योंकि मेरा ज़्यादातर जो भी फर्नीचर है वो वाइट में है, तो उनकी थोड़ी ज़्यादा ही देख रेख करनी पड़ती है ना, क्योंकि उनके ऊपर ना बहुत जल्दी दाग धब्बे दिखने लगते हैं। और आजकल गर्मियाँ आ गई हैं तो फिर हमेशा जैसे खिड़की दरवाजे खुले रहते हैं तो डस्ट बहुत जल्दी आता है। और गाइस जैसे ये ट्रांसपेरेंट शीट है ना, इस पे एक लेयर डस्ट की पड़ जाती है, धूल जैसे आप हाथ फिरा के देखेंगे ना तो इस पे बहुत ज़्यादा धूल रहता है। और टेबल का जो नीचे का पोर्शन है वो चॉकलेट कलर का है ना, तो उस पर भी डस्ट बहुत आराम से दिखने लगती है। तो अच्छा नहीं लगता है कि आगे एक रूम है और ज़्यादा थोड़ा डस्ट वगैरह दिखता है ना, तो अच्छा इंप्रेशन नहीं पड़ता है। तो इसीलिए मैं डस्टिंग ये सब रेगुलर बेसिस पे करती हूँ। लेकिन आज मैं ना ये सारे जितने भी डेकोरेटिव आइटम हैं उन सब की मैं अच्छे से डीप क्लीनिंग कर रही हूँ। आज मेरा मतलब टर्न जो है ना वो लिविंग रूम का है, तो सारे मैं जैसे इन सब के पानी चेंज करना, जो मनी प्लांट मैंने लगाए हैं उनके पानी चेंज करना, जो अनवांटेड चीज़ें बच्चे कभी कभी इधर उधर रख देते हैं ये जैसे पेपर बोट बनाया था मेरा बड़ा बेटा श्रवण, तो वो काफ़ी अब पुराना सा लग रहा है क्योंकि पेपर से बनी हुई है। हमेशा छूने की वजह से ना पेपर जैसे सॉफ्ट सा हो जाता है तो वो खड़ा नहीं रह पाता है, तो उन सबको फिर मैं डिस्कार्ड कर देती हूँ, हटा देती हूँ। तो ये सब चीज़ें हैं गाइस, करनी पड़ती हैं। जैसे डेली बेसिस पे आप करते रहिए ना तो आपके ऊपर बहुत ज़्यादा बर्डन भी नहीं पड़ता है। और मैं कोशिश करती हूँ कि बहुत ज़्यादा मैं डेकोरेटिव आइटम ना रखूँ, क्योंकि फिर उनको ना साफ़ कर, करना बहुत मुश्किल होता है और मेरे पास इतना ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा टाइम नहीं रहता है कि मैं करूं, क्योंकि मैं सारा काम खुद से ही करती हूँ। और ये टीवी यूनिट है, इस पे भी जो भी चीज़ें हैं उनको अरेंज करना, सब लोग चार्ज में लगा के ऐसे छोड़ देते हैं। तो ये सब केबल वगैरह सब एक सा करना, सब कुछ साफ़ करना, जितनी ही चीज़ें आप डेकोरेट करेंगे ना उसको साफ़ करने में उतना ही ज़्यादा आपका समय जो होता है ना कि वेस्ट होता है या समय बहुत ज़्यादा उसके लिए चाहिए होता है। तो मैं कोशिश वही करती हूँ कि जो मेरी ज़रूरत की चीज़ें हैं, मैं सजाने के पर्पज़ से कोई भी चीज़ नहीं खरीदती हूँ। जो मेरी ज़रूरत की चीज़ें हैं ना, मैं उन्हीं को ले आती हूँ और उन्हीं को मतलब वही सब साफ़ कर लीजिए तो बहुत ज़्यादा समय चला जाता है इसीलिए। और ये भी देखिए टेबल टॉप जो है ना वो ऊपर का वाइट कलर का है, तो इसको भी रेगुलर बेसिस पे साफ़ करना पड़ता है। वाइट चीज़ें ना देखने में तो बहुत ही सुंदर लगती हैं, लेकिन उनको मेंटेन करना भी बहुत मतलब मुश्किल होता है। रोज़ आपको साफ़ करना है, कभी तबीयत नहीं भी सही है तो भी थोड़ी क्लीनिंग वगैरह करनी पड़ती है। और नीचे मैंने ट्रांसपेरेंट शीट बस बिछा रखी है कि वो जो फर्नीचर है मेरा वो गंदा ना पड़े या स्क्रैच वगैरह ना हो। ये कुछ कपड़े हैं गाइस जो मैंने तह करके रखे थे, इनको भी ना मैं सेग्रीगेट करके मतलब जिनकी जो बास्केट है वहाँ पे रखूँगी। और अब मैं आ गई झाड़ू लगाने के लिए। मैं जैसे भी करती हूँ ना गाइस, कमरे मतलब कमरे वाइज चलती हूँ। एक कमरे को अच्छे से साफ़ कर लिया और फिर उसके बाद मैं नेक्स्ट कमरे में हाथ लगाती हूँ। इससे ना सफाई होती रहती है और अच्छा भी लगता है। और ये देखिए मेरे कपड़ों का पूरा अंबार है। थोड़े कपड़े मैंने कल तह किए थे और बहुत ज़्यादा कपड़े हो गए हैं, इनको तह करना है तो सबको मैं पहले तह करूँगी। और मतलब कपड़े तह धुलने से ज़्यादा मुश्किल मुझे ना कपड़ा तह करने वाला काम लगता है, बहुत ज़्यादा समय इसमें चला जाता है। तो आप चाहें ना तो जैसे टीवी में कोई अपना फेवरेट शो लगा लीजिए या फिर म्यूज़िक सुनते सुनते आप ये सब काम कर सकते हैं। कब कई बार तो मैं रात में ही तह करती हूँ, बच्चों को पढ़ाते पढ़ाते मैं ये काम कर लेती हूँ, या फिर जब खाना खाने के बाद मैं ना इसको तह करने का काम करती हूँ। लेकिन आजकल ना बहुत ज़्यादा हेक्टिक शेड्यूल चल रहा है गाइस, सफाई वफाई का काम चल रहा है, और मतलब क्यारी का भी कुछ लहसुन वहसुन अब जो लगा है ना, वो सब निकल रहे हैं। तो इसलिए थोड़ा सा हेक्टिक हो गया है और जब से हम लोग आए हैं बच्चों के नए सेशन है तो कुछ ना कुछ उनको चाहिए होता है। तो कभी कभी मार्केट भी जाना बहुत फ्रिक्वेंटली हो जाता है। तो जैसे कहीं चले जाइए ना तो हमारा शेड्यूल भी पूरा चेंज हो जाता है, बिगड़ जाता है। तो ये सब काम जो पेंडिंग हो जाते हैं ना, इनको आपको एक्स्ट्रा समय निकाल के ही करना पड़े, करना पड़ता है। नहीं तो फिर वो एक के बाद एक, जब कोई चीज़ निकालती ये मत ना, जब जो कोई चीज़ आप करने की ठान न मत लीजिए ना, तब तक वो काम होता नहीं है। तो काफ़ी दिनों से मैं एक चेयर पे सारे कपड़े रखे जा रही थी, दो तीन दिनों के हैं। और ये मेरी एक बेडशीट है जो फट गई है, आप लोग देख सकते हैं। तो इसको भी मैंने वॉश कर दिया है। कोई भी कपड़ा फट भी जाता है ना तो भी मैं उसको वॉश करके ही रखती हूँ। अगर यूज़ में भी लेना है तो साफ़ सुथरे कपड़े रहते हैं ना तो सही रहता है और स्टोर करने में भी सही रहता है, नहीं उसमें से गंदी स्मेल आ जाती है। और बेडशीट का तो यूज़ जैसे आप उसको काट के कहीं पर्दे वर्दे लगाने के काम में या कहीं बिछाने के काम में, वैसे इन सब कामों में आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसीलिए मैं सारे कपड़ों को पहले वॉश ज़रूर करती हूँ, चाहे वो मतलब पहनने वाले हैं चाहे नहीं पहनने वाले हैं। और कुछ कपड़े तो मेरे वुलन आइटम्स में जब चली गई गई थी बनारस ना, तो कुछ डेली यूज़ वाले कपड़े मैंने छोड़ गए थे, तो उनको भी मुझे अरेंज करना है। जैसे बच्चों के ब्लेज़र वगैरह है ना, उन सबको भी मुझे रखना था, तो अभी मैं रैक में रख रही हूँ। और कुछ कपड़ों के जिनके रिपेयरिंग करनी है, बटन वगैरह टाँकने हैं, उनको मैं एक साइड में कर रही हूँ। और ये गाइज़ मेरी ना जो नवरात्रि में मैंने नौ साड़ियाँ निकाली थी रोज़ एक एक साड़ी पहनने के लिए, तो इन सबको भी मैंने ना वॉश कर दिया। अब मैं इनको अरेंज करके एक बैग में रख दे रही हूँ, क्योंकि साड़ियाँ रोज़ हम लोग पहनते तो हैं नहीं, और मैं वही साड़ियाँ यूज़ करती हूँ पूजा वगैरह में ना जो वॉशेबल हो, मैं जो मैं घर में वॉश कर सकती हूँ। और ड्राई वॉश देने में तो बहुत ज़्यादा समय एक हफ्ते का लग जाता है। तो ये सब साड़ियाँ मैंने वॉशेबल जितनी भी जॉर्जेट की साड़ियाँ हैं सब मैं एक थैले में रखती हूँ। ऐसे मैं ना सेग्रीगेट करके रखती हूँ, जैसे सिल्क की साड़ियाँ एक जगह रखती हूँ, कॉटन की एक जगह, वॉशेबल जॉर्जेट वाली साड़ियाँ एक जगह। तो ऐसे हमें आसानी होती है जहाँ भी जाना है जिस ओकेजन के लिए ना, तो उनको एक साथ रखने में ना सही रहता है। तो वही मैं कर रही हूँ। और ये सब करना भी गाइस बहुत ज़्यादा टाइम लेता है, उनको सेग्रीगेट करना, उनको कैटेगराइज करना। तो ये सब, ये देखिए साइड से फट रहा है, इसको भी मुझे रिपेयर करना है। इनका जो जिप वाला साइड होता है ना, वो इलास्टिक से बहुत जल्दी फट जाता है। ऐसे कई सारे मेरे पास साड़ी बैग पड़े हुए हैं, जिनके ना साइड में फट गया है उन सबको मैं रिपेयर करना है और मैं शेयर करूंगी आपके संग जल्दी ही। और ये मेरा बर्थडे वाला दिन है, तो हम लोग उस दिन शॉपिंग करने गए थे और बाहर ही हमारा खाना खाने का प्लान था, तो हम लोग मार्केट मेट्रोपोलिस मॉल गए थे और वहाँ पे हम लोगों ने फिर हम लोगों ने डिनर किया और फिर तभी हम लोग घर आए। तो गाइज़ ये था मेरा आज का व्लॉग। I hope आप लोग को अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा। और रास्ते में एक बारात आ रही थी तो हम लोग बारात देखने लगे। मिलते हैं तब तक नेक्स्ट नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए and thank you for watching. और वीडियो अच्छी लगी तो फैमिली और फ्रेंड्स के संग शेयर ज़रूर करिएगा। बाय।